जब आपका कफील बोले कि ये काम नहीं कर पाओगे और उस जगह पे अगर आप बोलो कि मैं कर पाऊंगा, मैं करूंगा, ये सब टीम धमाका, तो इससे भैया काम होने वाला नहीं ना। बस एक वर्ड बोलिए, आदि। आदि। आदि का मतलब है कि मैं आदि हूं उस चीज़ का, मैं हैबिचुअल हूं उस चीज़ का, मैं नॉर्मल कैटेगरी में इसको अंजाम दे सकता हूं, उसे कहते हैं आदि। आदि यानी कि एक पॉपुलर वर्ड्स है अरबिक भाषा का जो नॉर्मल कैटेगरी में कभी कभार बोला जाता है, लेकिन एक वर्ड से बहुत ज़्यादा ट्रांसलेशन या कन्वर्सेशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ती अगर आपने एक आदि लगाया तो। सपोज दैट जैसे कि मैं ये काम कर सकता हूँ, अगर कोई बोल रहा है कि नहीं कर सकते, उठा नहीं सकते, ले जा नहीं सकते, तो आप उस जगह पर आदि बोल सकते हैं, आदि है। एक तो ये सिचुएशन हो गई कि जो चीज़ आप कर नहीं सकते, अगर कोई बोल रहा है तब आप आदि इस्तेमाल कर सकते हैं। दरअसल आदि को समझना ज़रूरी है, समझे तो कई जगह आप लगाओगे और बोलोगे और आसानी से अपना मामला हल कर लोगे। और ट्रांसलेट करके अगर मैं दूंगा आपको, कन्वर्सेशन में करके दूंगा, तो वो आप रटे रटाई वाला मामला रखेंगे। तो आज हम आदि को पूरी तरीके से समझेंगे। तो एक सिचुएशन आपने समझ ली कि जो इम्पॉसिबल हो, जो चीज़ आप कर ना पा रहे हो, कोई आपको चैलेंज कर रहा हो, तो उससे एक वर्ड्स बोलिए आदि। आदि एक ऐसा वर्ड्स है जो आपकी प्रॉब्लम को अगले इंसान के मुंह को बंद कर देता है और मामले को हल्का कर देता है। और आप तो हैबिचुअल है ही हो, आप तो उस काम को अंजाम दे सकते हो। तो इस चीज़ को आपने समझ लिया। इसके बाद दूसरे सिचुएशन को भी हम समझेंगे इसी वीडियो में। दरअसल जैसे मान लो कोई भी चीज़ है, आपकी गाड़ी में स्क्रैच आ गया या कहीं भी कोई भी थोड़ी बहुत गलती हो गई, किसी भी काम में गलती हो गई, या कोई भी चीज़ आप कुक हैं, कोई भी चीज़ हल्की सी मतलब कि कमी रह गई, तो वहाँ सब भी आप आदि यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मान लिए मिसाल के तौर पर अगर आप कुक हैं और खाना बना रहे हैं, ज़रा सा नमक या मिर्चा या तेल ज़्यादा या कम हो गया, तो आप बोल सकते हैं मुँह मुश्किल आदि। क्या बोलेंगे? मुँह मुश्किल, कोई परेशानी ना आदि। अगर आपकी गाड़ी में ज़रा से स्क्रैच लग गया तो ये तो पता है कि भाई देखो कोई भी चीज़ है, गाड़ी हो चाहे इंसान हो, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स तो आएगी अगर वो मार्केट में रहेगा, धूप छाँव में रहेगा, बाहर निकलेगा, तो ये आदि है, नॉर्मल सी बात है, या इसमें कोई भी बहुत बड़ी बात नहीं। अगर हल्का से स्क्रैच आ गया तो आदि। तो आदि एक ऐसा लफ्ज़ है कि उस स्क्रैच की वजह से आपको डांट भी पड़ सकती है और आदि बोल करके मामले को हल्का भी कर सकते हैं। आदि मुँह मुश्किल, ये ये ऐसा वर्ड्स है ना, इसको जब बोलोगे ना तो कोई बात नहीं, और सही सिंपल सी बात है, कोई बात नहीं। स्क्रैच आना या कुछ थोड़ा बहुत एक्सीडेंट होना या कहीं भी कुछ मामला गड़बड़ होना आदि है ही है एक तरीके से, क्योंकि भाई गाड़ी तो बन जाएगी ना आपकी, लेकिन अगर मेरे बॉडी पार्ट्स में कुछ हो गया तो गाड़ी तो बनेगी, मेरी गाड़ी कैसे बनेगी, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती है। तो ये आदि एक ऐसा लफ्ज़ है जो मामले को हल्का और एकदम सा हल्का कर देता जिसकी कोई वैल्यू ही नहीं रहती और नॉर्मल कैटेगरी में वो आ जाता है। तो एक सिचुएशन ये समझ लीजिए, जैसे कि मान लीजिए कि आपकी गाड़ी में स्क्रैच लगता है, आपकी लाइफ में कुछ होता है, आपको हल्का फुल्का बुखार है या बॉडी हीट है या बॉडी में हल्का फुल्का दर्द है, तो आप बोल सकते हैं आदि, यानी कि मैं हैबिचुअल हूँ, मैं सह लूँगा, कोई बात नहीं, ये सब तो नॉर्मल सी बात है, होती रहती है। तो आदि ऐसे सिचुएशन में इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप आदि इस्तेमाल कर लोगे भाई ना, और arabic ज़्यादा speaking नहीं भी आती है ना, तो बहुत सारी कन्वर्सेशन से ये बचा सकता है आपको। और अगर सपोज करिए अगर आप आदि यूज़ नहीं करते, गाड़ी में स्क्रैच लग गया, अगर आप कोई सामान या कोई भारी सामान या कोई काम करने के हैबिचुअल नहीं ना, आप उसको कर नहीं सकते, अगला क्वेश्चन पुटअप कर रहा है, तो कन्वर्सेशन करो, आओ अरबी में सीखो, अरबी कन्वर्सेशन करो। और अगर बचना चाहते हो तो भाई आदि करके अपने काम को अंजाम देते चले जाओ, वहां पर कन्वर्सेशन से आप बच जाओगे। तो ये आदि इस जगह पे इस्तेमाल किया जाता है। आदि एक नॉर्मल है, कोई भी चीज़ है आदि मुँह मुश्किल, आदि आदि मतलब कि नॉर्मल कैटेगरी है, हैबिचुअल है, हम कर सकते हैं। अब बोरा हमें उठाना है, अगला इंसान कहे ना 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 बोरा ना उठाना, नहीं तो भैया कमर लचक जाएगी। अल्लाह मुँह मुश्किल, आदि मतलब कि आदि है, हम ये हैबिचुअल है, हम उठा सकते हैं, हम कर सकते हैं। कोई भी चीज़ मार्केट में है तो वो चीज़ गड़बड़ हो सकती है, आदि है, ये नॉर्मल है। आदि समझ गए ना भाई? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।